हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नीलम और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं सॉफ्ट, स्पंजी और टेस्टी tutti frutti cake की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में उतनी ही ज़्यादा टेस्टी होती है। आप इसे birthday, anniversary, Christmas, new year किसी पे भी बना करके खा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। tutti frutti cake बनाने के लिए सबसे पहले हम कुछ तैयारी कर लेंगे। तो उसके लिए मैंने दो टेबल स्पून यहाँ पे tutti frutti लिए हैं। ये मार्केट में आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। इसमें हम थोड़ा सा मैदा डालेंगे और इसे अच्छी तरीके से कोट कर देंगे मैदे से। ऐसा करने से जब आप इसे केक में डालेंगे तो ये एक जगह इकट्ठा नहीं होगा। तो चलिए ये tutti frutti हमारा रेडी है। अब एक कढ़ाई में हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक। ये नमक मैंने पहले भी बेकिंग के लिए यूज़ किया है। कढ़ाई में नमक को अच्छी तरीके से फैला देंगे। उसके बाद इसके ऊपर एक स्टैंड रखकर इसका ढक्कन लगा देंगे और लो फ्लेम पर हम इसे 10 मिनट के लिए प्री हीट होने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद एक मिक्सिंग बाउल में हम ले लेंगे एक कटोरी पीसी हुई चीनी, साथ ही हम इसमें आधा कटोरी ऑयल डाल देंगे। ऑयल को मैंने यहाँ पे थोड़ा सा गुनगुना करके लिया है। अच्छे से अब इन दोनों चीज़ों को हम मिला लेंगे और चीनी को पीसते समय मैंने उसमें दो से तीन छोटी हरी इलायची डाल दी थी। ऐसा करने से केक में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। आप चाहें तो अलग से इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं। तो चीनी और ऑयल को मैंने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। अब एक छन्नी लेंगे, उसमें हम डाल देंगे दो कटोरी मैदा। साथ ही हम इसमें डाल देंगे एक टीस्पून बेकिंग पाउडर और हाफ टी स्पून डालेंगे बेकिंग सोडा। एक पिंच हम इसमें नमक ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से हम छान लेंगे। केक को बनाते समय आप इसे मेज़र करने के लिए कोई भी कटोरी या फिर कोई मेज़रिंग कप ले सकते हैं, उसी से आप सारे मेज़रमेंट कर सकते हैं। तो चलिए मैदे को मैंने अच्छी तरीके से छान लिया है। अब वापस से हम इसे बढ़िया से मिला लेंगे सारी चीज़ों को और अच्छे से इसे मिक्स करने के बाद हम इसमें दूध डालेंगे और थोड़ा-थोड़ा करके हमें दूध डालना है। खूब सारा दूध हमें एक साथ नहीं डालना है। और दूध आपका यहाँ पे ना तो गर्म होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा ठंडा होना चाहिए। रूम टेम्परेचर पे मैंने यहाँ पे दूध लिया है। तो जितने दूध की रिक्वायरमेंट होगी उतना हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डालते जाएंगे और इसका एक बढ़िया सा पेस्ट बना करके रेडी करेंगे। अगर आपके पास विस्कर है तो आप इसे विस्कर से भी फेंट सकते हैं या फिर कोई फेंटने वाली मशीन है तो उससे भी आप इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर सकते हैं। नहीं है तो इसी तरीके से स्पून से इसे लगातार चलाते जाइए और दो से तीन मिनट आप इसे अच्छे से फेंट लीजिए। उससे आपका बैटर बहुत ही बढ़िया बन करके तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एक कप दूध डाल दिया है। अभी आपको बैटर थोड़ा सा गाढ़ा दिख रहा होगा तो इसलिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा दूध और ऐड कर रही हूँ। तो बिल्कुल दो चम्मच दूध मैंने यहाँ पे और ऐड कर दिया है और अच्छी तरीके से मिलाने के बाद आप देख सकते हैं अब बैटर एकदम परफेक्ट बन करके रेडी हो गया है। बिल्कुल फ्लोई कंसिस्टेंसी इसकी होनी चाहिए। तो अब हम इसमें एक टीस्पून डाल देंगे वैनिला एसेंस। साथ ही हम इसमें tutti frutti जो हमने मैदे से कोट करके रखी थी वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा कम या ज़्यादा tutti frutti डाल सकते हैं। और थोड़ा सा मैंने बचा करके रखा है वो केक के ऊपर हम गार्निश करने के लिए यूज़ करेंगे। अच्छे से इसे हम मिला देंगे और मिक्स करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून नींबू का रस। और नींबू का रस डालने के बाद हम इसे बहुत ज़्यादा नहीं मिलाएंगे, बस एक दो बार मिक्स करेंगे। ये देखिए आप देख सकते हैं बैटर एकदम परफेक्ट है, एकदम फ्लोई कंसिस्टेंसी है और ये रिबन की तरह बनने लगा है। तो बैटर एकदम परफेक्ट बन करके रेडी हो गया है। अब एक केक टिन लेंगे, उसमें हम थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसे अच्छे से ग्रीस कर देंगे। ऊपर की तरफ भी हम थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे क्योंकि जो केक है वो फूल करके ऊपर आएगा तो वो चिपकेगा नहीं, आसानी से निकल जाएगा। उसके बाद थोड़ा सा मैदा डाल देंगे और मैदे से हम इसे अच्छी तरीके से डस्ट कर देंगे।
थोड़ा सा टैप करके इस तरीके से मैदे को चारों तरफ फैला लेंगे और जो एक्स्ट्रा मैदा है उसे निकाल करके अब हम अलग कर लेंगे। तो चलिए केक टिन बिल्कुल रेडी है। अब हम इसमें केक का बैटर डाल देंगे। ज़रूरी नहीं कि आप इसे राउंड शेप में ही बनाएं, आपके पास जो भी शेप का केक टिन अवेलेबल हो उसमें आप ये केक बना सकते हैं। अच्छे से सारा बैटर इसमें डालने के बाद इसे थोड़ा सा हम टैप कर देंगे इस तरीके से। ऐसा करने से जो भी इसमें एयर बबल होंगे वो निकल जाएंगे। अब हमने जो tutti frutti बचा करके रखी थी वो इसके ऊपर डालकर इसे थोड़ा सा गार्निश कर देंगे। ऐसा करने से केक दिखने में बहुत ही बढ़िया लगता है। चलिए 10 मिनट हो चुके हैं, कढ़ाई भी हमारी अच्छी तरीके से प्री हीट हो चुकी है, बहुत ही बढ़िया हीट इसमें से आ रही है। तो अब केक टिन हम कढ़ाई के अंदर डाल देंगे और इसका ढक्कन लगाकर लो फ्लेम पर हम इसे 45 से 50 मिनट के लिए बेक होने के लिए छोड़ देंगे। ये जो कढ़ाई में हमने नमक डाला है इसकी वजह से केक जो है वो इवनली चारों तरफ अच्छी तरीके से बेक हो जाता है। तो कुछ 35 मिनट के बाद आप देख सकते हैं केक अच्छी तरीके से फूलने लगा है। तो 10 मिनट के लिए हम इसे और बेक करेंगे। ये देखिए आप देख सकते हैं केक बन करके बिल्कुल रेडी हो गया है। हम एक टूथपिक लेकर इसमें डाल करके देखेंगे। आप देख सकते हैं एकदम क्लियर ये निकल रहा है। इसका मतलब केक अच्छे से पक चुका है। ऊपर से आप टच करके भी देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। अगर आपके पास टूथपिक नहीं है तो आप नाइफ से भी इसे चेक कर सकते हैं। हम इसे ढक देंगे और ढक करके ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे, क्योंकि अपनी हीट में ये थोड़ा सा और पक जाता है। तो 2 घंटे के बाद ये अच्छी तरीके से ठंडा हो चुका है। अब एक नाइफ की सहायता से साइड साइड से हम इसे इस तरीके से घुमा करके अलग कर लेंगे। अब इसे उल्टा करके हम थोड़ा सा टैप करेंगे तो ये बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। अगर आपके पास बटर पेपर है तो उसमें रख के भी आप इस केक को बना सकते हैं। ये देखिए आप देख सकते हैं बहुत ईजिली ये निकल गया है। साथ ही बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी बन करके रेडी हो गया है। मैं आपको एक बार उठा करके इसे दिखा देती हूँ कि कितना स्पॉन्ज इसमें आया है। ये देखिए दबाने से ही आपको पता चल रहा होगा कि कितना स्पॉन्जी और सॉफ्ट ये केक बन करके तैयार हो गया है। तो चलिए इस केक को अब हम कट कर लेते हैं। आप जिस भी शेप या फिर साइज़ में चाहें इस केक को आप कट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कितनी आसानी से ये केक बन करके तैयार हो जाता है। साथ ही खाने में उतना ही ज़्यादा टेस्टी होता है। मैंने इसे कट कर लिया। आप देख सकते हैं अंदर में कितना स्पॉन्ज आपको दिखाई दे रहा होगा। ये देखिए प्रेस करने से भी आपको पता चल रहा होगा। बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी केक बनता है। आप इसे स्टोर करके कई दिनों तक के लिए भी रख सकते हैं। चाहे तो आप सफ़र में जा रहे हैं तो भी इसे लेके जा सकते हैं। बर्थडे, एनिवर्सरी, कोई भी फंक्शन हो आप इसे बना करके खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही आसानी से बन जाता है। चलिए सारा केक मैंने यहाँ पे कट कर लिया है। आप भी इस केक की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये बहुत ही पसंद आएगा। तो tutti frutti cake हमारा बन करके तैयार है। आप भी इसे बनाइए और रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।